So hey guys, welcome back to another video of this channel. और ये हमारे magnetic effects of electric current जो हमारा फिजिक्स का चैप्टर सेकंड है उसका सेकंड पार्ट है। तो उसमें हमें क्या पढ़ना है, हमें वो पढ़ना है जो हमने कल उसका बेस बना चुके थे हम, magnetic effect of electric current का। हमें आज एक्सपेरिमेंट पहले स्टार्ट करना है। कल हमने magnetic field, magnetic field lines, उनकी प्रॉपर्टीज़ और क्या-क्या डिमॉन्स्ट्रेट हम कर सकते हैं, हमें वो पढ़ना पढ़ा था हमने उसके बारे में। तो कल जो हमने एक स्टार्टिंग में पढ़ा था वो पढ़ा था मैग्नेट। कौन-कौन से टाइप के पढ़े थे हमने कि मैग्नेट में जैसे एक बार मैग्नेट होता है, एक हॉर्स शू मैग्नेट होता है, ऐसे ही कुछ नेचुरल मैग्नेट्स होते हैं और कुछ मैन मेड। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम पहले स्टार्ट करने वाले हैं experiment to demonstrate the magnetic effect of current. Experiment to demonstrate मतलब कैसे पता चल रहा है, हम कैसे दिखा रहे हैं the magnetic effect of current. ठीक है, तो इसमें क्या एक्सपेरिमेंट है, मैंने आपको बताया था कि किसने डिस्कवर किया था। ये है ऑर्स्टेड का एक्सपेरिमेंट और ये हुआ था हमारा 1820 में, ईयर 1820 में। ठीक है, और क्या था, हमें ये शो करना था कि जो एक करंट कैरिंग वायर है उसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है। ठीक है, तो अब पहले हमने एक इंसुलेटेड कॉपर वायर लिया, थिक इंसुलेटेड कॉपर वायर, और हमने उसे ऐसी फिट कर दिया कि ये हमारा एक ए पॉइंट पे तो हमारा वायर है और दूसरा यहाँ पे हमने एक रख रखा है बार मैग्नेट। ठीक है, अभी जो हमने बार मैग्नेट रख रखा है उसे जब हम मूव कराएँगे तो एक करंट कैरिंग वायर कैसे उसमें बिहेव करता है। तो जन जो हमने ऑर्स्टेड का एक्सपेरिमेंट पढ़ा था उसमें तो ये था कि आपका एक मैग्नेट है कंपास नीडल का, कंपास नीडल हमें पता है उसमें एक टाइनी मैग्नेट होता है, टाइ-, वो खुद ही एक टाइनी मैग्नेट है। तो अगर एक करंट कैरिंग वायर हमने उसमें उसके पास रख दिया तो वो नीडल उसकी डिफ्लेक्शन शो करती है। ठीक है, तो अब हमें उस हिसाब से इस पूरे को एक्स-, एक्सपीरियंस करेंगे कि क्या हमारा एक पूरा एक्सपेरिमेंट है इसका। तो हमें तो ये पता है कि जो एक मैग्नेटिक फील्ड के प्रोडक्शन हो रहा, हो रहा है वो हो रहा है इलेक्ट्रिक करंट की वजह से, और इलेक्ट्रिक करंट अगर किसी वायर में फ्लो कर रही है तो उसकी वजह से जो हमारे पास में कंपास नीडल रखी है वो डिफ्लेक्शन शो कर रही है। तो जैसे अगर हम इसे यहाँ पे शो करें, एक मिनट, ये हमारा कोई सर्किट है, ठीक है, तो ये हमारा करंट फ्लो कर रहा है यहाँ पे इस डायरेक्शन में, और ये हमारा सर्किट हम जब कंप्लीट करेंगे तो यहाँ कॉम्बिनेशन ऑफ सेल भी लगेगा, ये नेगेटिव साइड। तो अब हमें इस स्विच को भी जोड़ना पड़ेगा। तो अब यहाँ पे करंट फ्लो कर रहा है इस वायर में फ्रॉम ए टू बी, मतलब इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है करंट। और यहाँ पे आपने पास में एक कंपास रख दिया और ये कंपास की कोई नीडल है। तो जब यहाँ पे इस जो पूरा सर्किट है इस वायर में, ये एक वायर है और उसमें करंट हमारा फ्लो करेगा, तो क्या हमारा, हमें क्या कंक्लूड, कंक्लूजन हम कर पाएँगे? हम ये कंक्लूड कर पाएँगे कि वायर में करंट फ्लो करवाने से ये जो पास में कंपास नीडल रखी है ये डिफ्लेक्शन शो कर रही है, और उससे हमें ये पता चलेगा कि जो ये ऑर्स्टेड का एक्सपेरिमेंट है कि कैसे सक्सेसफुल है, कि जो आपका मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट है उससे हम ये निकाल पा रहे हैं कि current carrying wire when placed near a magnet produces a magnetic field around it, ठीक है, gives rise to magnetic field around it. तो ये हमारा ऑर्स्टेड का एक्सपेरिमेंट का बिल्कुल बेसिक, मैंने बेसिक वे में आपको इसे बता दिया क्या चीज़ है ये। अब जो मैग्नेटिक फील्ड जैसे प्रोड्यूस हुई, मैग्नेटिक फील्ड भी हर अलग-अलग कंडक्टर की अलग-अलग शेप की होती है। कैसे कि मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि अगर आपके जो कंडक्टर्स हैं उनकी शेप डिफरेंट है तो जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगी उनकी वजह से, तो उसका पैटर्न भी अलग होगा, pattern will also be different. ठीक है, डिफरेंट शेप्स के कंडक्ट, करंट कैरिंग कंडक्टर की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी वो भी डिफरेंट ही पैटर्न की बनेगी। कैसे? अब एक अगर आपका जो हमें शेप्स पढ़नी है वो कौन-कौन सी हैं, हमें मेनली तीन पढ़नी है। अ, फर्स्ट होता है हमारा स्ट्रेट कंडक्टर। स्ट्रेट कंडक्टर से हम ये डिनोट कर सकते हैं कि वो हमें स्ट्रेट वायर कहना चाह रहा है, तो straight current carrying conductor. Second circular loop जिसमें करंट हमारा ऑलरेडी फ्लो कर रहा है, और थर्ड सोलेनॉइड। ये आप लोगों के लिए एक बिल्कुल नई टर्म होगी, इसे आगे भी डिस्कस करेंगे क्या चीज़ होती है। वैसे बता दूँ एक लॉन्ग कॉइल होती है, किसी वायर की जनरली कोई भी वायर हम ले सकते हैं, इसमें अभी पता चलेगा आपको आगे कौन सा वायर लेना है। तो मेनली हमें इन तीन शेप्स के लिए पढ़नी है मैग्नेटिक फील्ड के क्या क्या पैटर्न प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट चीज़ तो हमें पढ़नी है स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर। तो magnetic field due due to a straight current carrying conductor. Conductor. अब अगर आपका स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर है, इसका मतलब मैंने आपको बताया था, इसका मतलब होता है एक स्ट्रेट वायर। तो आपने कोई वायर ले लिया और तो जो मैग्नेटिक फील्ड उस वायर के अराउंड बनेंगी उनकी शेप क्या होगी, तो उनकी शेप होगी कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स। अब कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स क्या होते हैं? कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स यानी जिनके सेंटर्स वायर पे लाया करते हैं, ठीक है। कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स आर दो सर्कल्स जिनके centres lie on the wire, ठीक है। अब कॉन्सेंट्रिक में शेप क्या होगी हमारी, ये एक मिनट, ये कुछ ऐसे होते हैं हमारे कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स, ठीक है, कि जिन सबके सेंटर्स हमारे वायर पे लाया करेंगे और कुछ ऐसी शेप निकल के आएगी, और जो करंट फ्लो करेगा कुछ ऐसे फ्लो करेगा करंट, ठीक है, इस शेप पे फ्लो करेगा। अब ये जो आपका सर्किट है ये भी बनेगा, अब क्योंकि एक वायर के अराउंड है तो वायर भी हम इसमें निकाल लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा करंट फ्लो कर रहा है ऐसे, करंट कौन सी डायरेक्शन में हमारा, अपवर्ड्स डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में जा रहा है। और यहाँ पे हमने ये एक जहाँ पे प्लेस्ड हो रहा है और ये कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स हमारे बन रहे हैं, यहाँ पे आप एक मैग्नेटिक नीडल रख सकते हैं जिसमें डिफ्लेक्शन शो करेगी। जो सर्किट कंप्लीट करने के लिए यहाँ पे एक स्विच होना चाहिए, ठीक है। तो ये अब सर्किट अभी कंप्लीट नहीं हुआ, रीज़न क्या है, अभी हमने कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स यानी वह हमारा बैटरी नहीं लगी। तो बैटरी लगाने के लिए वही आपको क्या करना है, नॉर्मल आप बना दीजिए, पॉजिटिव साइन, नेगेटिव साइन। तो ये इस शेप की बनेगी कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स हमारा जब आप मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकालनी है अराउंड अ स्ट्रेट कंडक्टर। तो ये सर्कल्स जिनके सेंटर वायर पे ही लाई करते हैं, ये जो हमारा वायर पास हो रहा है उस वायर पे ही हमारे लाई करते हैं, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसमें आपको पता चल रहा है सर्कुलर इन नेचर है, ठीक है। अब इन एक्सपेरिमेंट से हमें ये पता चल रहा है कि मैंने आपको कल भी बताया था कि मैग्नेटिक फील्ड जो आपकी निकल रही है किसी भी, अ, कंडक्टर से, जैसे इसमें स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर है हमारा जो कि स्ट्रेट वायर है, तो एट एनी गिवन पॉइंट तो उसका जो मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड है, तो उसके मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा करंट के। क्या चीज़, अगर आप करंट बढ़ाओगे तो, तो करंट अगर हम बढ़ाएँगे तो मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड भी बढ़ेगा, ये सिंपल सी बात याद रखनी है। पर अगर आप जो मैग्नेट है उसका डिस्टेंस आप किससे इंक्रीज कर देंगे, वायर से, अगर आप डिस्टेंस इंक्रीज कर देंगे वायर से, डिस्टेंस इंक्रीज करने पे जो मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड है वो डिक्रीज हो जाएगा। क्या चीज़, करंट के बढ़ने पे मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड बढ़ता है और डिस्टेंस के इंक्रीज होने में जो आपका मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड है वो कम हो जाता है, तो वो उसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो अभी तो मैंने आपको इसका पैटर्न बताया मैग्नेटिक फील्ड कैसे बनेगी। अब हमें डिस्कस करना है इसकी डायरेक्शन क्या होगी। Direction of magnetic field produce by, ये जो भी हमने पढ़ा है, स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर, ठीक है। हमें निकालनी है direction of magnetic field produce by एक स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर। तो ये जो हम निकालते हैं, ये हम निकालेंगे Maxwell's right thumb rule. Maxwell's right thumb rule ये बहुत इंपॉर्टेंट है, टेंथ में भी पढ़ना है, ट्वेल्थ में भी पढ़ना है, और इसके बेस पे आपसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं डायरेक्शन निकालने के लिए, किसकी, मैग्नेटिक फील्ड जो हमारी प्रोड्यूस हुई है स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर की। So Maxwell's right thumb rule कहता क्या है, मैक्सवेल का राइट थंब रूल। तो इससे हमें ये according to Maxwell's right thumb rule कि अगर आपने कोई करंट कैरिंग वायर अपने हाथ में पकड़ रखा है, ठीक है, इमेजिन करना है, ये आप लोग भी इमेजिन करिए कि यू आर ग्रास्पिंग, ग्रास्पिंग यानी आपने होल्ड कर रखा है करंट कैरिंग वायर को अपने राइट हैंड में, क्योंकि राइट हैंड थंब रूल है। करंट कैरिंग वायर आपने पकड़ रखा है अपने राइट हैंड में, ठीक है, अब वो जो राइट हैंड पकड़ रखा है तो आपका जो थंब है वो तो पॉइंट कर रहा है डायरेक्शन की, किसमें, करंट। ठीक है, तो जो करंट की डायरेक्शन वो हमें पता चलेगी राइट हैंड के थंब से। किसकी डायरेक्शन को डिनोट कर रहा है हमारी, करंट की। ठीक है, तो अगर करंट की डायरेक्शन में हमारा थंब पॉइंट कर रहा है तो जो डायरेक्शन होगी हमारी जिसमें फिंगर्स, फिंगर्स एनसर्कल करेंगी। ठीक है, अब ये कोई अगर आपका कोई हैंड है ए और आपका ये थंब है, ये इंडेक्स फिंगर, मिडल फिंगर, ये मुझे नाम नहीं पता इसका, रिंग फिंगर, और ये आपकी स्मॉल फिंगर। तो जो आपका थंब है वो तो पॉइंट कर रहा है किसकी डायरेक्शन में, करंट की, और आपने पकड़ रखा है यहाँ पे एक करंट कैरिंग वायर। ठीक है, तो अगर आप अब इसे सही से होल्ड करोगे तो आपकी ये फिंगर्स यहाँ पे आएंगी सारी। तो जिस डायरेक्शन में हमारी फिंगर्स एनसर्कल हो रही हैं वो डायरेक्शन होगी हमारी मैग्नेटिक फील्ड की। ठीक है, क्या चीज़ मैंने बताई, अगर आपका जो राइट हैंड है उसमें आपने करंट कैरिंग वायर को होल्ड कर रखा है, आपका जो थंब है वो डायरेक्शन दे रहा है करंट की, तो जो direction in which your fingers will, will encircle, fingers will encircle will give the direction of magnetic field around the wire. ठीक है, direction of magnetic field around the wire कौन सा, जो हमारा स्ट्रेट करंट कैरिंग वायर होगा। तो अब एक बार इसे हम अपनी लैंग्वेज में, वो सॉरी जो फिजिक्स की लैंग्वेज है उसमें समझें कि according to Maxwell's right hand thumb rule, if we imagine you are holding a straight current carrying conductor in your right hand, then the direction of thumb will point in the direction of current and the direction in which your fingers encircle will give the direction of magnetic field. ये इसके लिए ये जो हमारी फोटो है वो आप देख लीजिए, ये उसे डिनोट कर रही है। ठीक है, तो ये फोटो है हमारी, हमने राइट हैंड में इसे होल्ड कर रखा है और जो आपका जैसे पेन है आप उससे इमेजिन कर सकते हो उसे होल्ड करके। तो जो ये थंब है it is pointing in the direction of current, और ये जो फिंगर्स आपकी एनसर्कल हुई हुई हैं इस डायरेक्शन में, they are giving the direction of magnetic field. ठीक है, तो मैक्सवेल का जो right hand thumb rule, thumb rule है उसे हम एक और नाम से भी जानते हैं, Maxwell corkscrew rule. Corkscrew rule.
अभी कॉर्कस्क्रू रूल क्या है? कॉर्कस्क्रू रूल का मतलब कि अगर आप एक कॉर्कस्क्रू, ये एक पूरा एक डिवाइस होता है, इसकी भी एक मैं फ़ोटो एक बार आपको दिखा दूँ, तो ये हमारा कॉर्कस्क्रू होता है, ठीक है। अब अगर आप कॉर्कस्क्रू ड्राइव कर रहे हैं, यानी उसे उस एक डायरेक्शन में रोटेट कर रहे हैं, तो जो डायरेक्शन ऑफ करंट में अगर आप इसे रोटेट करेंगे, आपको डिवाइस आपको दिख रहा है, हम इसे अगर इस डायरेक्शन में रोटेट करेंगे तो ये जिस डायरेक्शन में रोटेट हो रहा है वो डायरेक्शन ऑफ करंट है। तो जिस डायरेक्शन में हम इसका हैंडल घुमा रहे हैं वो हमें डायरेक्शन ऑफ क्या देगी, मैग्नेटिक फील्ड। क्या चीज़ मैंने आपको दोबारा बताई कि आप इस कॉर्कस्क्रू को एक ड्राइव कर रहे हैं, ड्राइव का मतलब इसे घुमा रहे हैं पूरा, तो ये तो जो इसके नीचे ये जो आपको वायर्स स्प्रिंग वाले वायर्स दिख रहे हैं, कॉइल्स दिख रही है, ये जिस डायरेक्शन में घूमेंगे ये तो करंट की डायरेक्शन बताएंगे, और जिस डायरेक्शन में हम इसका हैंडल घुमा रहे हैं, इसका ऊपर का जो ये बार सी लगी हुई है वो डायरेक्शन देगी हमें मैग्नेटिक फील्ड की, ठीक है। तो इससे हमें पता चल रहा है अगर इलेक्ट्रिक करंट ये तो अभी नीचे जा रही है तो जो हमारी मैग्नेटिक फील्ड होगी वो क्लॉकवाइज होगी। वहीं अगर हमारी जो करंट है वो हमारा अपवर्ड्स जा रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी हमारी एंटी क्लॉकवाइज। तो अभी कल हमें पढ़ना है magnetic field pattern due to a circular loop, magnetic field pattern due to a circular loop, ठीक है। तो आज के लिए तो फ़िलहाल इतना ही। और अभी हमने पढ़ लिया कि magnetic field due to a straight current conductor क्या होता है, कौन कौन सी हमें शेप पढ़नी है, कौन से एक्सपेरिमेंट से हमें पता चलता है मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट, और क्या इसकी हमने डायरेक्शन कैसे निकालेंगे किसी मैग्नेटिक फील्ड की when we are talking about straight current carrying conductor. फिलहाल आज के लिए इस बस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video. और कोई भी आपका सजेशन हो या कोई डाउट हो please comment down below and if possible please subscribe the channel. Thank you.